हे भगवान शिव, हे जगत पिता, हे परमात्मा, सावन की आपकी इस वीडियो को जो भी सच्चे दिल से लायक करें उसकी जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट को जड़ से नष्ट कर देना। हे परमात्मा, हम सब आप ही की संतान हैं, हमसे कोई भी भूल चूक हो जाए तो उसको माफ कर देना। दोस्तों, वीडियो लाइक करना ना भूले। 4 अगस्त सन 24 हरियाली अमावस्या तिथि के दिन बस घर के इस कोने में रख देना। शिव पुराण के अनुसार एक रुपए का सिक्का भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से खुशियां से भर जाएगा। आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। इस उपाय को करने के बाद बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सनातन धर्म में एक वर्ष में 12 अमावस्या तिथि पड़ती है, लेकिन शास्त्रों के अनुसार इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व हरियाली अमावस्या तिथि का माना जाता है। क्योंकि दोस्तों, हरियाली अमावस्या तिथि वही तिथि होती है जिस दिन भगवान भोलेनाथ जी, माता पार्वती जी धरती में पेड़ पौधे वनस्पति में वास करने आते हैं। इसीलिए शास्त्रों में वर्णित है कि हरियाली अमावस्या तिथि के दिन अगर कोई भी व्यक्ति शिव पुराण के अनुसार उन पौधों की विधि विधान से पूजा पाठ करता है जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो तुरंत ही उस व्यक्ति को भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी का आशीर्वाद मिल जाता है और उस व्यक्ति के जीवन में उसकी परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाती है। देखिए दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में पेड़ पौधे और वनस्पति की हजारों साल से पूजा होती हुई चली आ रही है, क्योंकि हमारे शास्त्रों में साफ साफ वर्णित है कि पेड़ पौधे वनस्पति में अलग अलग देवी देवताओं का वास होता है। उदाहरण के तौर पर हिंदू धर्म में पीपल पेड़ की पूजा हजारों साल से होती हुई चली आ रही है, क्योंकि पीपल के पेड़ में भगवान विष्णु जी, भगवान शिव जी और कई देवी देवताओं का वास होता है। उसी प्रकार से जो बेल का पेड़ है वह माता पार्वती जी के पसीने से उत्पन्न हुआ था और आपको हर हिंदू भाई बहन के घर पर एक तुलसी का पौधा जरूर दिख जाएगा, क्योंकि तुलसी के पौधे के प्रत्येक पत्ते में भगवान विष्णु जी का वास होता है और तुलसी का पौधा माता लक्ष्मी जी का स्वरूप होता है। उसी प्रकार से हमारी माताएं बहनें वट सावित्री का व्रत रखती हैं। शास्त्रों में वर्णित है, जो भी माता बहन वट सावित्री का व्रत रखती हैं उनके पति पर आने वाला संकट अपना रास्ता बदल लेता है। और दोस्तों, ये सावन का महीना चल रहा है। सावन का महीना हमारे हिंदू धर्म का सबसे पवित्र महीना होता है, जिस दौरान भगवान विष्णु जी निद्रा अवस्था में चले जाते हैं और पूरी धरती का कार्यभार भगवान शिव जी के हाथों में हो जाता है। शिव पुराण में लिखा हुआ है कि हरियाली अमावस्या तिथि के दिन खुद भगवान भोलेनाथ धरती में पेड़ पौधे वनस्पति में वास करने आते हैं। इस दौरान जो भी व्यक्ति हरियाली अमावस्या तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में सोकर उठता है, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान करता है, पूरे दिन का व्रत रखता है, शिव पुराण के अनुसार पेड़ पौधे वनस्पति की पूजा पाठ करता है, तो उसको भगवान शिव जी का आशीर्वाद मिलता है और उस व्यक्ति की कोई भी मनोकामना हो वह एक ही दिन के उपाय से पूरी हो जाती है।
लेकिन दोस्तों, अगर इस हरियाली अमावस्या तिथि के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में सोकर नहीं उठ सकते हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, पूरे दिन का व्रत नहीं रख सकते हैं, लेकिन इस दिन अगर आप शिव पुराण के अनुसार एक रुपए के सिक्के का उपाय सही तरीके से कर लेते हैं, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो आपको भगवान भोलेनाथ का वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद आपकी कोई भी मनोकामना हो। उदाहरण के तौर पर अगर आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से फिर आने वाले समय में आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। देखिए दोस्तों, जो एक रुपए का सिक्का होता है वह स्टेनलेस स्टील का बना होता है। जो स्टेनलेस स्टील होती है वह शनि ग्रह, बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह का कारक होती है। शनि ग्रह एक व्यक्ति के स्वास्थ्य से संबंध रखता है। दूसरी तरफ बृहस्पति ग्रह एक व्यक्ति के भाग्य राहु केतु से संबंध रखता है और शुक्र ग्रह जिस व्यक्ति का भी साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है, क्योंकि एक व्यक्ति का शुक्र ग्रह उस व्यक्ति के जीवन के धन दौलत से संबंध रखता है। और हरियाली अमावस्या तिथि के दिन खुद भगवान भोलेनाथ धरती पर वास करने आते हैं। और इस दौरान अगर आप शिव पुराण के अनुसार एक रुपए सिक्के का उपाय करते हैं तो जरूर ही आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा और आपकी कोई भी मनोकामना हो वह एक ही दिन के उपाय से पूरी हो जाएगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि महादेव जी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहे तो दोस्तों तुरंत ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिए। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस हरियाली अमावस्या तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय है मंगल दोष, कालसर्प दोष, वास्तु दोष और दुर्भाग्य से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में बहुत परेशान हैं, आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आप छोटे छोटे काम करते हैं, उसमें दिक्कतें बहुत आती हैं, आप कर्ज में फंसे हुए हैं, आपके जीवन में तनाव, परेशानी ने आपके घेर लिया है, आपको खुद समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसी समस्याओं का सामना आप क्यों कर रहे हैं, तो समझ जाइए आपके ऊपर कोई ऐसा दोष है जिसकी वजह से ऐसी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ रहा है। और दोस्तों, इस हरियाली अमावस्या के दिन खुद भगवान शिव धरती पर वास करने आ रहे हैं और इस दिन अगर आप वह उपाय एक रुपए के सिक्के का कर लेते हैं जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो मानकर चलिए भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपको अपने दोषों से मुक्ति मिल जाएगी।
क्योंकि दोस्तों, हर व्यक्ति यह बात जानता है कि भगवान भोलेनाथ किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। तो सिर्फ आपको यह करना कि इस हरियाली अमावस्या तिथि के दिन रात में अच्छी तरीके से आपको नहा लेना है। आपको एक घी का दीपक लेना है और एक रुपए का सिक्का लेना है। आपके घर के पास कोई भी बेल का पेड़ हो, वहां पर आपको जाना है, क्योंकि दोस्तों बेल का पेड़ वही पेड़ है जो माता पार्वती जी के पसीने से उत्पन्न हुआ था। इस पेड़ में हरियाली अमावस्या तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ जी और माता पार्वती जी वास करने जरूर आते हैं। तो सिर्फ आपको यह करना है कि हरियाली अमावस्या की रात्रि को घर के पास आपके जो भी बेल का पेड़ हो वहां पर जाना है। सबसे पहले पेड़ के पास आपको एक घी का दीपक जला देना है, एक रुपए के सिक्के को अपने हाथ में पकड़ना है और 108 बार ओम नमः शिवाय हर हर महादेव का जाप करना है। 108 की संख्या भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। अब इस एक रुपए के सिक्के को आपको बेल के पेड़ की जड़ के आसपास कहीं भी रख देना। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने शिव पुराण के अनुसार कर लिया तो भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपको अपने दोषों से मुक्ति मिलना शुरू हो जाएगी। इस उपाय को अंधविश्वास मत समझिएगा, क्योंकि दोस्तों इस उपाय को करके कई लोग अपने जीवन में अपनी परेशानी से मुक्ति पा चुके हैं। अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस हरियाली अमावस्या तिथि के बाद भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाए, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाए, आपके जीवन में जो धन आए उसमें वृद्धि हो, तो बस आपको यह करना है कि हरियाली अमावस्या तिथि के सुबह आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपको एक लोटा जल लेना है और आपके घर के पास कोई भी धतूरे का पेड़ हो वहां पर जाना है, क्योंकि दोस्तों धतूरे का जो पौधा होता है ये वही पौधा होता है जिसकी सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाहन सावन के महीने में बहुत तेज हो जाता है। क्योंकि जब समुद्र मंथन हुआ था उस दौरान भगवान भोलेनाथ ने कालकूट नाम के विश्व धारण कर लिया था, जिसकी वजह से भगवान भोलेनाथ को बहुत ज्यादा परेशानी हुई थी। लेकिन जब देवी देवताओं ने धतूरा युक्त जल भगवान भोलेनाथ को अर्पित किया था, इससे भगवान भोलेनाथ को बहुत ज्यादा शीतलता प्राप्त हुई थी। तब से भगवान भोलेनाथ को धतूरे का पौधा बहुत ही ज्यादा प्रिय है। तो बस आपको यह करना है कि हरियाली अमावस्या तिथि के दिन एक लोटा जल लेना है और दो एक रुपए के सिक्के लेना है और आपके घर के पास जो भी धतूरे का पौधा है वहां पर आपको जाना है। सबसे पहले घर के पास धतूरे के पौधा जो भी हो वहां पर जाने के बाद आपको एक लोटा जल धतूरे पौधे को अर्पित करना है, दो सिक्कों को अपने हाथ में पकड़ना है, पर भगवान भोलेनाथ के बीज मंत्र का जाप 108 बार करना है। बीज मंत्र कहीं पर लिख लीजिए। बीज मंत्र है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अब दो सिक्कों में एक सिक्के को आपको अपने पर्स में रख लेना है। बस पर्स आपका चमड़े का नहीं होना चाहिए।
और दूसरे सिक्के को आपको अपनी अलमारी में तिजोरी में रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस हरियाली अमावस्या तिथि के दिन कर लिया तो भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्टों से, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। और मानकर चलिए, आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको शिव पुराण के अनुसार बताया है, इसीलिए अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, 5 अगस्त सावन महीने के तीसरे सोमवार के दिन बस घर के इस कोने में शिव पुराण के अनुसार चुपचाप रख देना। एक रुपए का सिक्का भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी, पूरी आपके घर पर होगी। धन की वर्षा एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सावन का पवित्र महीना 22 जुलाई से शुरू हो चुका है और इसका समापन 19 अगस्त को होगा। लेकिन हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार सावन महीने के तीसरे सोमवार के दिन 26 तरीके के शुभ योग बनने जा रहे हैं, जिसमें शिव योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग और ग्रह योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। यानी कि दोस्तों, यह सावन का सोमवार का दिन जो आने वाला है, यह अपने आप में एक विशेष और खास दिन होगा, जिस दिन की गई पूजा साधना क्रिया खाली जा ही नहीं सकती। क्योंकि दोस्तों, सावन का पवित्र महीना वही महीना होता है जिस दौरान भगवान विष्णु जी निद्रा अवस्था में चले जाते हैं और पूरी धरती का कार्यभार भगवान भोलेनाथ के हाथों में हो जाता है। वेद पुराणों में वर्णित है कि सावन के पवित्र महीने में भगवान भोलेनाथ जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। कई ग्रंथों में तो यहां तक लिखा हुआ है कि सावन महीने के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ धरती पर वास करने आते हैं। इसीलिए दोस्तों, भारत ही में नहीं, विदेशों में भी सावन सोमवार का व्रत लाखों ही में नहीं, करोड़ों की संख्या में लोग रखते हैं। क्योंकि दोस्तों, हर व्यक्ति यह बात जानता है, जब से यह धरती बनी है तब से भगवान भोलेनाथ की पूजा होती हुई चली आ रही है और जब तक यह दुनिया रहेगी तब तक भगवान भोलेनाथ की महिमा गाई जाती रहेगी। जो भी व्यक्ति सावन सोमवार के व्रत को रखता है, उस व्यक्ति को उसके पिछले जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है, उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है, उसके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाते हैं। दूसरी तरफ हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है कि अगर आप सावन सोमवार के दिन कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का आपको पलट करके लाभ मिलेगा। और दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, 144 वर्षों बाद सावन के तीसरे सोमवार के दिन 26 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं। और इस दिन सिर्फ अगर आप चुपचाप एक रुपए के सिक्के वाला उपाय शिव पुराण के अनुसार कर लेते हैं, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो दोस्तों, सिर्फ इतना उपाय करने के बाद न केवल आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपकी कोई भी मनोकामना हो। मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। करियर कारोबार में आपको सफलता देखने को मिलेगी, अचानक से आपका बैंक बैलेंस बढ़ने लग जाएगा। इस उपाय को करने के बाद कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी और मानकर चलिए आने वाला समय आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, जो एक रुपए का सिक्का होता है वह स्टेनलेस स्टील का बना होता है। स्टेनलेस स्टील जो होती है वह शनि ग्रह, बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह का कारक होती है। शनि ग्रह जो होता है इसका सीधा संबंध एक व्यक्ति के स्वास्थ्य से होता है। दूसरी तरफ बृहस्पति ग्रह एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य राहु केतु नवग्रह से जुड़ा होता है और जो शुक्र ग्रह होता है ये एक व्यक्ति के जीवन के धन संपदा से जुड़ा होता है। जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। और आपको हम वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि अगर आप सावन महीने के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ के सामने कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का आपको पलट करके लाभ जरूर मिलेगा। और दोस्तों, यह सावन का सोमवार का दिन हिंदू पंचांग के अनुसार बहुत ही पवित्र और पूजनीय दिन होगा, जिसका समय 144 वर्षों बाद आया है। और इस दिन साधारण से एक रुपए के सिक्के का उपाय आपको शिव पुराण के अनुसार करना है। बस इस उपाय को करने की शर्त यह है कि आपको हर उपाय को सही मुहूर्त पर करना होगा और जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि महादेव जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से इस साल आप करोड़पति बन जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो आप इस सावन के महीने के दौरान करके लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा।
सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है शुक्र ग्रह का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, मान लीजिए पहले आपके जीवन में धन आ रहा था, अब आपके जीवन में धन आना बंद हो गया। पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है। आप धन संबंधित परेशानियों में फंसे हुए हैं, तो समझ जाइए दोस्तों, आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देना छोड़ चुका है, जिसके चलते आप आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानी का सामना कर रहे हैं। तो सिर्फ आपको यह करना है कि सावन महीने के इस सोमवार के दिन आपको दो एक रुपए के सिक्के लेना है, आपको एक लोटा जल लेना है और भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको शिवलिंग पर जाना है। शिवलिंग पर अपना मुख उत्तर की तरफ करना है, क्योंकि शिवलिंग के उत्तर की तरफ माता पार्वती जी और भगवान भोलेनाथ जी का वास होता है। अब आपको एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। दो सिक्कों को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान भोलेनाथ के बीज मंत्र का जप 108 बार करना है। बीज मंत्र है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अब इन दो सिक्कों को आपको अपने घर पर लाना है। एक सिक्के को आपको अपनी अलमारी में, तिजोरी में, दक्षिण दिशा में रख देना है। दूसरे सिक्के को आपको अपने पर्स में रख लेना है। बस पर्स आपका चमड़े का नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, वरना इस उपाय का आपको लाभ नहीं मिलेगा। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस सावन महीने के सोमवार के दिन कर लिया तो यह सिक्के अभिमंत्रित हो जाएंगे और भगवान शिव के आशीर्वाद की तरह आपके लिए काम करेंगे, जिसके बाद हमेशा शुक्र ग्रह आपका साथ देगा। आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। आपके जीवन में धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की वृद्धि होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक का आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। अगला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य राहु केतु का जो ग्रह होता है वह बृहस्पति ग्रह होता है। और अगर आपको दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आप छोटे छोटे काम करते हैं, उसमें बड़ी दिक्कत आती है, तो समझ जाइए आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना छोड़ चुका है। लेकिन आप परेशान मत हो, एक छोटा सा उपाय हम आपको बता दे रहे हैं। इस उपाय को अगर आप इस सावन के सोमवार के दिन कर लेंगे तो आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा और आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। सावन के सोमवार के दिन आपको सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहा लेना है और आपको एक लोटा जल लेना है और एक रुपए का सिक्का लेना है। आपके घर के पास जो भी पीपल का पेड़ है वहां पर आपको जाना है, क्योंकि दोस्तों जो पीपल का पेड़ होता है यह हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पूजनीय पेड़ माना जाता है।
शास्त्रों में वर्णित है कि सावन के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ पीपल के पेड़ में वास करने आते हैं। तो आपको सिर्फ यह करना है कि इस सावन के सोमवार के दिन अच्छी तरीके से नहाने के बाद एक लोटा जल और एक रुपए का सिक्का लेना है और घर के पास आपके जो भी पीपल के पेड़ है वहां पर आपको जाना है। सबसे पहले पीपल के पेड़ को आपको एक लोटा जल देना है। पीपल पेड़ की आपको आठ परिक्रमा लगानी है। परिक्रमा लगाते वक्त आपको ओम नमः शिवाय हर हर महादेव का जाप करते रहना है। ध्यान रखिएगा, जितनी देर आप परिक्रमा लगा रहे हैं उतनी देर आपके हाथ में एक रुपए का सिक्का होना चाहिए। अब आपको अपने घर वापस चले आना है। ये जो एक रुपए का सिक्का आपने अपने हाथ में रखा था परिक्रमा लगाते वक्त, इसको आपको अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय इस सावन के सोमवार के दिन कर लीजिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। बस इस उपाय को करने के बाद कभी भी आप लोग तामसिक भोजन जो होता है जैसे शराब, मदिरा, मांस, मछली, अंडा इत्यादि मत खाइएगा, वरना दोस्तों इस उपाय का आपको लाभ कभी भी नहीं मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है तो समझ जाइए आपके व्यापार को नजर लग गई है। और दोस्तों, नजर इतनी खतरनाक चीज होती है जो हरे पेड़ को भी सुखा देती है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए तो बस एक काम कीजिएगा कि इस सावन के सोमवार के दिन आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। एक लोटा जल लेना है, एक सफेद कपड़ा लेना है और सफेद कपड़े में एक मुट्ठी चावल आपको डाल देना है। इस चावल के ऊपर आपको एक रुपए का सिक्का रखना है और इस सफेद कपड़े की पोटली बना लेनी है। देखिए दोस्तों, जो चावल होता है इसको हमारे हिंदू धर्म में अक्षत बोलते हैं। अक्षत चावल जब भी भगवान शिव जी की पूजा में इस्तेमाल किया जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। अब आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद एक लोटा जल आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। ये जो चावल की पोटली आप लाए हैं, इस पोटली को आपको शिवलिंग से छुआ लेना है और इसको लाना है, अपनी अलमारी में तिजोरी में रख देना है, जहां से आप अपने पैसे रुपए का लेन देन करते हैं। सिर्फ इतना उपाय कर लीजिए। ये चावल की पोटली भगवान शिव जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपका व्यापार चल पड़ेगा। आपके व्यापार को जो नजर लगी है, इस उपाय को करने के बाद वह पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, क्योंकि भगवान भोलेनाथ किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात्कार भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता।